Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो हमारा चैप्टर चल रहा था राजस्थान के लोक संगीत। तो देखिए, हमने बहुत सारे लोक गीतों की बात कर ली। उसके बाद फिर हमने व्यावसायिक जातियों के द्वारा गाए जाने वाले लोकगीत, जिसमें हमने कामड़ जाति की बात की, फिर हमने जो है मांगड़ियार जाति, कालबेलिया, लंगा जाति, मिरासी जाति, इनके बारे में हमने बात की, कहाँ निवास करती हैं और कौन से वाद्य यंत्र का ये प्रयोग करते हैं, ठीक है, ये सब हमने बात कर ली थी। उसके बाद देखिए राजस्थान की लोक गायन शैलियां, तो यहाँ से प्रश्न तो आता ही है। वो कैसे? क्योंकि यहाँ से जो है वो कलाकारों के नाम पूछे जाते हैं कि ये किस शैली से संबंधित है, ठीक है, ये मांड गायकी शैली से संबंधित है या ये लंगा गायकी शैली से संबंधित है, मांगड़ियार गायकी से संबंधित है। तो यहाँ पर आपको नाम याद रखने होंगे। सबसे पहले देखिए मांड गायकी, तो जैसलमेर को दसवीं ग्यारहवीं सदी में मांड क्षेत्र कहा जाता था, ठीक है। तो मांड क्षेत्र होने से यहाँ पर गाई जाने वाली जो शैली है, राग है, वो क्या कहलाई? मांड कहलाई। तो यहाँ जैसलमेरी मांड है, बीकानेरी मांड, जोधपुरी मांड, जयपुरी मांड जो है वो प्रसिद्ध है। और देखिए सबसे जो इम्पोर्टेंट लाइन कि जो केसरिया बालम आओ नी पधारो मारे देश, ये जो गीत है जिसको गाया है मांड गायिका अल्लाह जुलाई बाई ने, ठीक है। तो ये गीत जो है वो बहुत ज्यादा फेमस हुआ है, इंडिया में नहीं बल्कि विदेशों में भी बहुत फेमस हुआ है। तो ये किस शैली का है? ये मांड शैली का है, ठीक है, याद रखेंगे। तो इनके बारे में हम अभी पढ़ने वाले हैं। मांड गायिकाएं, इनके नाम याद रखिए। सबसे पहले है स्वर्गीय गवरी देवी। गवरी देवी जो है, इनका जन्म तो कहाँ हुआ था? इनका जन्म जो है वो जोधपुर में हुआ था, लेकिन ये बीकानेर की मांड गायिका मानी जाती हैं। क्यों? क्योंकि इनके जो माता पिता थे वो दोनों ही बीकानेर दरबार की संगीत प्रतिभाएं थी, ठीक है। और संगीत जो है इन गवरी देवी को विरासत में मिला था। जोधपुर घराने में एक मांड गायिका थी, राजस्थान की कोकिला भी कहते हैं इनको, गवरी देवी को मांड मल्लिका भी कहते हैं। महाराजा उम्मेद सिंह के समय जो है इनको सर्वाधिक प्रसिद्धि मिलती है। उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में अखिल भारतीय संगीत सम्मेलन जो जयपुर में हुआ था, इसमें इन्होंने भाग लिया था। किसने? गवरी देवी ने। इसके अलावा जो है मास्को में यानी विदेश में भी आयोजित भारत महोत्सव में गवरी देवी ने मांड गायकी से वहां जो सुनने वाले लोग थे उनका मन मोह लिया था। तो वहां भी उन्होंने भारत देश का नाम रोशन किया था, ठीक है। और ये किस शैली के अंतर्गत जो है हम इनको जानते हैं? ये मांड गायकी शैली के अंतर्गत ये गीत गाती हैं।
इसके अलावा जो है वो अल्लाह जिलाई बाई हैं, जिनका मैंने आपको अभी बताया ही है कि केसरिया बालम आओ नी पधारो मारे देश, वो इनका ही गीत है। तो ये कहाँ की हैं? बीकानेर की, ठीक है। इनको पद्मश्री अवार्ड भी मिला है अल्लाह जिलाई बाई को। उसके बाद है जमीला बानो, बन्नो बेगम, ठीक है, जयपुर की, गवरी बाई पाली की। अब देखिए दो है गवरी बाई, एक तो हमने अभी देखी थी गवरी बाई जो बीकानेर, दूसरी हमने ये गवरी बाई जो कि कहाँ की है? पाली की है। उसके बाद है मांगी बाई, मांगी बाई ये उदयपुर की है, ठीक है। तो इनमें से जो है क्वेश्चन कैसे बनेगा? क्वेश्चन जो है वो दो तरीके से बनेगा। या तो आपसे ये पूछ लेगा कि जो गवरी देवी हैं वो मांड गायिका हैं, मांगड़ियार गायिका हैं या फिर लंगा गायिका हैं, ठीक है, ये पूछ लेगा। दूसरा क्या पूछ लेगा कि इन में से तीन के नाम ले लेगा, गवरी देवी, अल्लाह जिलाई बाई, जमीला बानो, रुकमा देवी, इनमें से कौन है जो कि मांड गायकी में निपुण नहीं है? तो वहां पर आंसर आप देंगे रुकमा देवी, क्योंकि वो तो मांगड़ियार गायकी हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट जो है वह है लंगा गायकी। तो लंगा गायकी हमने देखा था कि जो बीकानेर, बाड़मेर, जोधपुर, जैसलमेर, राजस्थान का जो पश्चिमी भाग है, वहां पर मांगलिक अवसरों पर ये जो है वो गाने गाती हैं। तो इसके जो प्रमुख वाद्य है वह है सारंगी और कामायचा। और यहाँ के जो कलाकार हैं, कलाकार तो आपको याद ही रखने हैं, फूसे खां, करीम खान लंगा और हमीरदीन लंगा। फिर देखिए मांगड़ियार गायकी, मांगड़ियार गायकी ये भी राजस्थान के पश्चिमी क्षेत्र में ही निवास करती है। छह राग और छत्तीस रागनियां जो है इनकी होती है इस शैली के अंतर्गत। कामायचा और खड़ताल जो है वो यंत्रों का ये लोग प्रयोग करते हैं। और यहाँ पर जो प्रमुख कलाकार हैं वो कौन है? साकर खां मांगड़ियार, ये कामायचा वादक हैं। रमजान खान ढोलक वादक हैं। स्वर्गीय सद्दीकी खां मांगड़ियार ये खड़ताल वादक हैं। गफूर खां मांगड़ियार, सफर खां मांगड़ियार और रुकमा देवी, ठीक है। तो आप इनके नाम जो है वो तो बहुत अच्छे से याद रखें। मांड गायिका जो है उनमें आपको जो है वो सभी जो है स्त्रियों के नाम मिलेंगे, जमीला बानो, बन्नो बेगम, गवरी बाई, मांगी बाई, है ना, गवरी देवी और अल्लाह जुलाई बाई, वो सभी मांड गायिकाएं हैं। और यहाँ पर यदि आप देखें मांगड़ियार गायकी में तो यहाँ आपको सभी जेंट्स के नाम देखने को मिल रहे हैं और सभी के सभी जो है वो मुस्लिम भी हैं।
नेक्स्ट देखें तालबंदी गायकी। राजस्थान का जो पूर्वी अंचल है, अलवर, भरतपुर, धौलपुर, करौली, सवाई माधोपुर, दौसा, यहाँ पर जो है वो तालबंदी गायकी आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। तो यहाँ पर आप केवल यही याद रखें कि तालबंदी जो शैली है उसका प्रयोग जो है वह कहाँ किया जाता है, तो राजस्थान के पूर्वी अंचल पर, ठीक है। अभी तक तो देखिए इसमें से तो एक भी क्वेश्चन पूछा नहीं गया है। मांड गायकी और मांगड़ियार गायकी, वहाँ से प्रश्न तो पूछा ही गया है, तो वो तो आप विशेष तौर पर याद रखें। और सबसे ज्यादा आपको याद रखना है कलाकारों के नाम। तो मैं आपको एक बार और याद करवाती हूँ कि मांड गायकी जो है तो उसकी जो कलाकार हैं वो कौन-कौन हैं? अल्लाह जिलाई बाई हैं, जमीला बानो हैं, गवरी देवी हैं, मांगी बाई हैं, ठीक है, बन्नो बेगम हैं। उसके बाद मांगड़ियार गायकी जो है उसका याद रखें कि सभी जेंट्स के नाम आ जाएँगे, साकर खां, रमजान खां और सद्दकी खां, गफूर खां, साफर खां, ये सभी आ जाएँगे, ठीक है। और उसके बाद जो है हमने बात की थी लंगा गायकी ही, तो लंगा गायकी जो है उसमें फूसे खां, करीम खां लंगा और हमीरुद्दीन लंगा, ठीक है। याद करने में बहुत ही आसानी होगी। सबसे पहले आप मांड गायकी के जो भी कलाकार हैं उनको नाम याद रख लें और उसके बाद आप याद रखेंगे किसके, मांगड़ियार गायकी के, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट देखिए राजस्थान के प्रमुख साहित्य, कला व संगीत संस्थान। तो यहाँ पर बिल्कुल एक जगह ही मैंने इन सभी को लिख दिया है कि जयपुर जिला जो है यहाँ पर कौन-कौन से कला व संगीत संस्थान हैं, ठीक है। तो चलिए बिल्कुल फैक्ट हैं जो कि आपको ऐसे ही लर्न करने हैं। यहाँ पर जो प्रश्न है वो कैसा पूछा जाएगा, ऐसे पूछेगा कि जवाहर कला केंद्र जो है वह कहाँ स्थित है, तो आप बोलेंगे जयपुर में। ललित कला अकादमी कहाँ स्थित है, जयपुर में। तो बिल्कुल यहाँ समझाने वाली कोई बात नहीं है। तो जवाहर कला केंद्र जो कि विलुप्त हो रही कलाओं के संरक्षण हेतु उन्नीस सौ तिरानवे में इसकी स्थापना की गई। वास्तुविद कौन है, चार्ल्स कोरिया। ललित कला अकादमी, ये कई बार एग्जाम में पूछा गया है। ललित कला अकादमी जो है वह कहाँ है, जयपुर में। उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में इसकी स्थापना की गई थी और शिल्प कला को ये प्रोत्साहन देता है। नेक्स्ट देखिए रविंद्र मंच सोसाइटी, ये उन्नीस में इसकी स्थापना होती है। फिर है Rajasthan school of arts and craft. तो जो महाराजा सवाई राम सिंह थे, इन्होंने कला के विकास के लिए Maharaja school of arts and craft इसकी जो स्थापना है वो अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में की थी, ठीक है। जो कि वर्तमान में इसका जो नाम है वो परिवर्तित होकर क्या हो गया है, इसका नाम राजस्थान स्कूल ऑफ आर्ट्स हो गया है। तो राम सिंह द्वारा मदरसा ए हुनरी की स्थापना की गई और कालांतर में जो है इसका नाम बदल गया है, ठीक है।
राजस्थान संगीत संस्थान, ये 1950 में इसकी स्थापना की गई। कहाँ? जयपुर में। जयपुर कथक केंद्र, ये तो जयपुर में ही है 1978 में। भले ही सन जो है वो आप याद ना रख पाए, क्योंकि बहुत सारी सन होती हैं तो हम याद नहीं रख पाते हैं, लेकिन ये याद रखिए कि कौन से जिले में कहाँ पर इन्हें स्थापित किया गया। तो जयपुर कथक केंद्र कहाँ है? जयपुर में। राजस्थान संस्कृत अकादमी जयपुर में है। राजस्थान ब्रज भाषा अकादमी 1986 जयपुर में है। उसके बाद देखिए राजस्थान ब्रज भाषा अकादमी, राजस्थान सिंधी अकादमी, राजस्थान उर्दू अकादमी, राजस्थान हिंदी ग्रंथ अकादमी, ठीक है। तो साहित्य के लिए दिया जाता है ये पुरस्कार, क्योंकि देखिए यहाँ पर संगीत संस्थान जो है वो संगीत की बात हम कर रहे हैं, तो संगीत संस्थान और साहित्य और कला संस्थान सभी मैंने एक साथ लिख दिए हैं ताकि आप लोगों को बिल्कुल भी प्रॉब्लम ना आए, ठीक है। तो यहाँ आप बस नाम याद रखिएगा, सन जो है वो इतना जरूरी नहीं है, तो बिल्कुल ऐसे ही याद रखना है जैसे लिखे हुए हैं कि ललित कला अकादमी, जवाहर कला केंद्र, Ravindra Manch society, Rajasthan school of arts and craft, Rajasthan Sangeet Sansthan, Jaipur Kathak Kendra, Rajasthan Sanskrit Akademi, Rajasthan Braj Bhasha Akademi, Rajasthan Sindhi Akademi, Rajasthan Urdu Akademi, Rajasthan Hindi Granth Akademi. कहाँ है? जयपुर जिले में स्थापित किए गए हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखें, राजस्थान धरोहर संरक्षण एवं प्रोन्नति प्राधिकरण 2006 में इसकी स्थापना होती है। अंबेडकर पीठ 2007 में, पंडित झाबरमल शोध संस्थान 2000 में, श्री रामचरण प्राच्य विद्यापीठ एवं संग्रहालय 1960 में। कहाँ पर? जयपुर में। जयपुर के बाद नेक्स्ट है उदयपुर में। यहाँ तो आपको देखिए जैसे दिए हुए हैं वैसे ही आपको याद रखने होंगे, ठीक है। यहाँ कुछ भी समझाने वाला नहीं है, बार बार इनको पढ़िए, लिख लिख कर देखिए कि उदयपुर में ये संस्थान है, ये अकादमी है, ऐसे याद रखें। उदयपुर में है भारतीय लोक कला मंडल, ये इंपॉर्टेंट है। देवीलाल सामर द्वारा उन्नीस सौ बावन ईस्वी में इसे स्थापित किया गया था। पश्चिमी क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र 1986 में उदयपुर में, शिल्पग्राम उदयपुर में, राजस्थान साहित्य अकादमी उन्नीस सौ अट्ठावन में और मीरा पुरस्कार जो है ये देती है। और इसी राजस्थान साहित्य अकादमी से मधुमती जो है वो मासिक पत्रिका जो है वह निकलती है, ठीक है। तो ये याद रखें। पश्चिमी क्षेत्र जो सांस्कृतिक केंद्र है, यहाँ पर जो भी सांस्कृतिक कार्यक्रम जो होते हैं उनका आयोजन जो है वो यहाँ किया जाता है, ठीक है। अगला देखें जोधपुर। जोधपुर में देखिए रूपायन संस्थान है, राजस्थान प्राच्य विद्या प्रतिष्ठान, ये कहाँ है? जोधपुर में। अगला देखें बीकानेर में राजस्थान राज्य अभिलेखागार है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये लाइन, क्योंकि कई बार एग्जाम में ये आया हुआ है कि राजस्थान राज्य अभिलेखागार कहाँ है। बच्चे जो है वो झट से जो है वो जयपुर करके आते हैं, ठीक है। याद रखें बीकानेर में है राजस्थान राज्य अभिलेखागार। 1955 में इसकी स्थापना होती है। राजस्थानी भाषा साहित्य और संस्कृति अकादमी, तो ये भी एक जागती जोत पत्रिका जो है वह निकालती है, ठीक है। फिर देखें गंगानगर, गंगानगर से राजस्थानी पंजाबी भाषा अकादमी जो है यह गंगानगर में है। टोंक में मौलाना अब्दुल कलाम आजाद अरबी फारसी शोध संस्थान जो है वह है, 1978 में इसकी स्थापना होती है। तो चलिए यहाँ पर हमने राजस्थान साहित्य कला और संगीत संस्थानों की बात की, तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जो भी लाइनें थी जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट थी, कौन सा संगीत संस्थान कहाँ है, कौन सी साहित्य अकादमी कहाँ है, ये आपको याद रखनी है यहाँ पर, ठीक है। और पूछा ही जाता है। अब आप कहेंगे कि मैम कहती हैं कि ये भी याद करिए वो भी याद करिए, एग्जाम में पूछा गया है। तो देखिए यही मैं आपको बताना चाह रही हूँ कि अगर आप लास्ट प्रीवियस क्वेश्चन paper उठाकर देखेंगे तो वहां पर ये क्वेश्चन जो है वो पूछे गए हैं। बुक वही होती है एग्जामिनर के पास, ठीक है, इन क्लासेस की ही होती है, तो इनमें से ही प्रश्न जो है वो पूछ लिए जाते हैं। कई बार जो है वो क्वेश्चन जो है वो रिपीट भी हो जाते हैं। इसीलिए कहा जाता है कि जो पहले के क्वेश्चन paper हैं उनको भी सॉल्व करके एग्जाम में जाएं। क्या पता वो क्वेश्चन जो कि पहले पूछा गया था ऑप्शन चेंज कर दे और वही क्वेश्चन पूछ लिया जाए। तो एक क्वेश्चन जो है वो भी बहुत मायने रखता है पास या फेल होने के लिए, ठीक है। तो ये चीज आप याद रखें। तो आज का वीडियो जो है वो मैं यहीं पर समाप्त करती हूँ। और ये जितने भी संगीत संस्थान हैं, साहित्य और कला संस्थान हैं, इनको आप याद करिएगा, लिख लिख कर देखिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.